Guys कुछ टाइम पहले पोको ने पोको F1 नाम के एक फ़ोन को निकाल के पूरे इंडस्ट्री में तहलका मचा दिया था। उसके बाद से कोई दमदार फ़ोन जो सस्ते में आके लाइक फ्लैगशिप को टक्कर देवे, ऐसा कोई फ़ोन नहीं आया था, स्पेशली गेमिंग डिपार्टमेंट में। बट भाई पोको ने फाइनली एक फ़ोन निकाला जिसका नाम है POCO X3 Pro, जिसके अंदर हमको फ्लैगशिप प्रोसेसर देखने को मिलता है, वो भी उन्नीस हज़ार रुपये में। मैंने इसको मंगा के अनबॉक्स वगैरह किया, उसके बाद से लगभग लगभग पिछले दो महीने से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। मैं सारी बातें आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि भाई ये फ़ोन लेने लायक है या नहीं। अगर आपका मन है ये फ़ोन लेने का तो भाई ये वीडियो एक बार पूरा देखना, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। So hey what's up guys, my name is Zahir and this is a full review of this Poco X3 Pro. So let's begin. Guys video start करने से पहले बता दूं, 9 अप्रैल को ये फ़ोन मैंने अनबॉक्स किया है, तब से मैं इसकी टेस्टिंग कर रहा हूँ। 31 मई को मैंने इसके अंदर अपना सिम कार्ड डाला है, आज 10 तारीख है, तो भाई तब से अब तक मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ एज my main phone. इसके अंदर मेरा व्हाट्सअप वगैरह सब कुछ है, तो मैं सारी चीज़ें अच्छे से जान चुका हूँ और मैं आपको बताने वाला हूँ। So let's start the review. उसके पहले भाई शॉर्ट में अगर आपको जानना है तो भाई अगर आपका खाली गेम खेलने का मन है, बीस हज़ार का बजट है, आंख बंद करके ये फ़ोन परचेस कर लो, गेमिंग के लिए बाप है। विद the third, जिसको पूरी बातें जानना है पूरा वीडियो देखो। हम स्टार्ट करते हैं बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइन से। तो यहाँ पर मैं इतना ज़्यादा इंप्रेस नहीं हूँ, लाइक जो फ्रेम है वो पूरा प्लास्टिक का है, बैक भी प्लास्टिक है, फ्रंट में हमको गोरिल्ला ग्लास के प्रोटेक्शन के साथ में ग्लास मिल जाता है। ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत मस्त है, लाइक मजबूत है, कहीं से कमज़ोर वगैरह फील नहीं होती है, लाइक ऐसा आड़ा टेढ़ा नहीं है। पीछे जो ये मटेरियल है ये थोड़ा सा दबता है, साइड में मैट है, बीच में ग्लॉसी है। तो ओवरऑल जो पोको X3 था सेम डिज़ाइन यहाँ पर भी कैरी फॉरवर्ड किया है। किसी किसी को ये डिज़ाइन पसंद आ सकता है, किसी को नहीं पसंद आ सकता ना। तो मुझे ये पसंद आता है और ना मैं इसको डिसलाइक करता हूँ, तो मतलब काइंड ऑफ मिडल में हूँ मेरे लिए पर्सनली, क्योंकि एक्चुअली मैं थोड़ा मोटा हो जाता ना, इसके लिए थोड़ा सा इशू है, नहीं तो अगर ये पतला होता ना तो मस्त लगता। लाइक 9.4 mm की थिकनेस है, 215 ग्राम का वेट है, 5000 mAh की बैटरी होने की वजह से ना भाई थोड़ा सा हैवी है, लेकिन भाई अच्छे से वेट वगैरह मैनेज किया है इन लोग ने, तो इसमें कोई भी डाउट नहीं है। ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। डिज़ाइन के मामले में कुछ लोगों को ऐसा लग सकता है कि भाई डिज़ाइन और थोड़ा सा मॉडर्न होना चाहिए था, लेकिन दिस इज़ नॉट बैड इधर। उसके बाद मैं सामने की तरफ बढ़ूँ तो यहाँ पर हमको full H D plus I P S display देखने को मिलती है, one twenty hertz refresh rate के साथ में, फोर फिफ्टी निट्स का इसका ब्राइटनेस है। It is one of the best I P S display in this price range, मैं ऐसा बोल सकता हूँ। लेकिन एमोलेड इज लाइक एमोलेड, वो कोई भी मतलब इसमें दावा ही नहीं कर सकता कि भाई इसका डिस्प्ले एमोलेड से अच्छा है। ये भी बहुत अच्छा डिस्प्ले है, शार्पनेस हो गया, colours, saturation, everything looks perfectly fine. मेरे को कोई भी दिक्कत नहीं लगा ये डिस्प्ले से। तो ओवरऑल मेरे को ये डिस्प्ले काफ़ी पसंद आया, लेकिन भाई आईपीएस है, ये चीज़ याद रखो। ओवरऑल जो डिस्प्ले का लुक है, मतलब देखने में मेरे को डिस्प्ले में कोई भी दिक्कत नहीं लगा, काफ़ी ब्राइट भी है, काफ़ी अच्छे से काम भी करता है। I like the display. Even जो बेजल्स वगैरह है वो भी काफ़ी छोटे छोटे, तो कोई भी दिक्कत होता नहीं है। और जो कैमरे का पंच होल है वो भी काफ़ी छोटा, तो कोई भी दिक्कत नहीं होता, लेकिन उसके ऊपर थोड़ी सी शेडो हमको देखने को मिलती है because it is an IPS display. बाकी उसके बाद मैं परफॉर्मेंस की बात करूँ तो भाई यहाँ पर ये फोन किलर निकल के आता है।
देखो इसके अंदर हमको Qualcomm Snapdragon 860 देखने को मिलता है, जो 855 प्लस का थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन है, ठीक है। UFS 3.1 की स्टोरेज मिलती है, उन्नीस हजार रुपए का फोन है, ये बात याद रखो। उसमें आपको UFS 3.1 का स्टोरेज मिलना, वो भी 860 के साथ में बहुत बड़ी बात है भाई। तो जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है ये फोन की, स्पेशली गेमिंग में, वो किलर है। बट मैं पहले डे टू डे लाइफ की बात करता हूँ। डे टू डे लाइफ में I am not that impress. Like जब ऐप ओपन करना है कोई भी तो उसमें बहुत फास्ट खुलता है, नो डाउट, लेकिन भाई इसमें ना मेरे को बहुत सारे जीटर्स देखने को मिलते हैं। Thanks to MIUI, इतना थर्ड क्लास घटिया सॉफ्टवेयर है ना ये, मेरे को मेरे को लिटरली नफरत होने लगी अभी MIUI से, पता नहीं क्यों भाई। मतलब अब रियल MIUI को सब इतना बोलते हैं ये है वो है, चलो ठीक है, लेकिन जो डे टू डे टास्क में ना भाई MIUI एकदम हगेला है, सीरियसली बोल रहा हूँ, बहुत बकवास काम करता है MIUI कसम से। मतलब अगर आपको खाली गेम खेलना है तो उसमें अच्छे से काम करता है, एकदम मज़ेदार चलता है, लेकिन जब डे टू डे टास्क की बात आती है भाई बिल्कुल मज़ा नहीं आया मेरे को, टू बी ऑनेस्ट भाई। अगर मैं रैंक करना चाहूँ ना तो सबसे लोएस्ट रैंक मैं इसको दूंगा भाई परफॉर्मेंस में, like day to day task में। इतना अच्छा प्रोसेसर है, उसकी भी हालत खराब कर देता है। और मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि MIUI इन जनरली खराब है, MIUI India वाला खराब है, क्योंकि मैंने इसके पहले Redmi K40 Pro use किया जिसमें चाइनीज MIUI था भाई, वो इससे सौ गुना अच्छा है, लिटरली वो बहुत ज़्यादा फास्ट है, वो एक फ्रेम ड्रॉप नहीं देखने को मिलता मेरे को वो फोन में। इसके अंदर मतलब कांस्टेंट 120 FPS पे चलता ही नहीं है स्क्रीन, ऐसा है, इतना ज़्यादा ड्रॉप करता है। चाहे मैं क्रोम खोल लूँ, क्रोम में भी 60 हर्ट्ज पे बेसिकली, यूट्यूब तो 60 हर्ट्ज पे रहता ही है। तो मुझे मज़ा नहीं आया भाई। आई I mean mean, अब देखो मैं सॉफ्टवेयर का आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। इसके अंदर हमको 860 देखने को मिलता है और ये है iQOO Z3, same IPS 120 hertz display है, और इसके अंदर हमको Snapdragon 768G देखने को मिलता है। भाई ये इससे वीक चिपसेट है, बोलो हाँ, ठीक है। उसमें GPU में भी वीक है, बोलो हाँ, लेकिन भाई इसका जो 120 हर्ट्ज है ना वो इससे 10 गुना ज़्यादा बेटर परफॉर्म करता है इसके अंदर। अब सोचो क्या प्रॉब्लम है, MIUI की वजह से प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है। तो ये चीज़ को Xiaomi को डेफिनेटली फिक्स करने की जरूरत है। बाकी अब मैं गेमिंग की बात करूँ तो भाई गेमिंग ये फ़ोन की बहुत ज़्यादा तगड़ी है। लाइक इसमें हम स्मूथ एक्सट्रीम पर रख के ऑलमोस्ट 60 FPS constant की गेमिंग कर सकते हैं। PUBG की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, चाहे आप कॉल ऑफ ड्यूटी भी खेलो एकदम मज़ेदार चलता है। लाइक थोड़ा बहुत गर्म होता है, ऐसा नहीं बोलूँगा बिल्कुल भी गर्म नहीं होता है। और थ्रॉटलिंग इश्यूज भी मैंने देखा है, मैंने पंद्रह मिनट तक रन करके देखा तो डेफिनेटली यहाँ पर थ्रॉटलिंग इशू होते हैं। लेकिन भाई जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है, काफ़ी ज़्यादा देर तक के आप मेंटेन करके खेल सकते हो। मेरे को ओवरऑल इसका जो पबजी परफॉर्मेंस एकदम सुपर्ब लगा। अगर आपको एकदम डिटेल में जानना है कि भाई इसके अंदर पबजी कैसा चलता है, भाई एकदम डिटेल टेस्टिंग धनंजय ने की है, वो इधर पे मैं इसका लिंक दे दूंगा, तो वो वीडियो आप देखोगे ना तो आपको अगर खाली पबजी के बारे में जानना है तो वो वीडियो में आपको सारी बातें पता चल जाएंगी। बाकी overall I really like the performance, specially the gaming performance of this phone. बाकी सॉफ्टवेयर की क्या ही बात करूँ मैं यार, सॉफ्टवेयर से मैं काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ। खाली लाइक सीरियसली MIUI को काम करने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। पोको, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ आप अपने MIUI पे काम करो, बहुत घटिया है, मतलब मैं इससे अच्छा वर्ड और ढूंढ के नहीं बोल सकता, समझ रहे हो। बाकी उसके बाद अगर मैं बैटरी लाइफ की बात करूँ तो पाँच हज़ार एक सौ साठ एम एच की बैटरी है इसके अंदर, थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर है जो अच्छे मतलब रीजनेबल टाइम में इसको फास्ट चार्ज कर देता है, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होती है। जो पाँच हज़ार एम एच बैटरी है वो भी काफ़ी ज़्यादा चलती है, तो मेरे को उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं लगी। लाइक अगर आप सुबह चार्ज करके निकलते हो, लाइक सुबह में मैं दस बजे निकलता हूँ चार्ज करके और अभी रात में नौ बज रहा है, अभी भी ट्वेंटी सेवन परसेंट चार्ज है, तो काफ़ी सही चला बैटरी। तो ओवरऑल बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छा है, एक से डेढ़ दिन की बैटरी लाइफ आपको आराम से मिल जाएगी अगर आप गेम नहीं खेलोगे। अगर आप थोड़ा बहुत गेम खेलोगे तो भाई एक दिन में बैटरी लाइफ खत्म हो जाएगी, लेकिन फिर भी बहुत तगड़ी बैटरी लाइफ है, सात से आठ घंटे का एवरेज स्क्रीन ऑन टाइम पकड़ दो इसका, तो मेरे को बैटरी लाइफ से कोई भी शिकायत नहीं। इवन फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है तो वो भी काफ़ी अच्छी बात है। बाकी भाई यहाँ पर हमको three point five M M headphone jack भी देखने को मिलता है, तो भाई ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। उसके बाद भाई उसी के बाजू में हमको यहाँ पे स्पीकर देखने को मिलता है, जो मेन स्पीकर है। ऊपर के साइड में हमको आईआर ब्लास्टर के साथ में सेकेंडरी नॉइस कैंसलेशन माइक्रोफोन और सेकेंडरी स्पीकर देखने को मिलता है। भाई इसके स्पीकर ना, मैंने जो तीस हज़ार के आसपास के जितने भी फ़ोन टेस्ट किए, मतलब ये तो बीस हज़ार के नीचे आता है, उसमें भी इतने अच्छे क्वालिटी के स्पीकर नहीं है। भाई इसका स्पीकर लाजवाब है, लाइक एक ब्लूटूथ स्पीकर होता ना वैसा बजता है, बहुत तगड़ा स्पीकर है इसका। भाई खतरनाक स्पीकर है, बहुत तगड़े बजते हैं। बट ये जो पूरा बैक है ना वो वाइब्रेट करता है, अगर आप बिना कवर के यूज़ करोगे ना तो आपके हाथ पे ऐसा फील होने लगेगा कि भाई वाइब्रेट कर रहा है काफ़ी ज़्यादा। लेकिन भाई मेरे को इसके स्पीकर्स बहुत ज़्यादा पसंद आए लिटरली। उसके बाद अगर मैं नेटवर्क की बात करूँ तो मैं इसके अंदर जियो का सिम कार्ड यूज़ कर रहा हूँ। Four G, VoLTE, VoWIFI, everything works perfectly fine. इसमें फोर जी प्लस का भी सपोर्ट है, कोई भी दिक्कत आता नहीं है नेटवर्क वगैरह में। जो ईयर पीस का साउंड है, माइक्रोफोन है, सब अच्छे से काम करता है। इसका प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी काफ़ी अच्छे से काम करता है, तो Call Quality में कोई भी दिक्कत आपको होने वाला नहीं है। बल्कि इसका ईयर पीस का साउंड कुछ ज़्यादा ही लाउड है, तो ये चीज़ आप याद रखो। बाकी उसके बाद अगर मैं सिक्योरिटी की बात करूँ तो साइड में हमको फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है, जो भाई क्या ही बोलूँ, देखो टैप किया एंड ओपन हो गया, टैप किया एंड ओपन हो गया, एकदम सुपर फास्ट है। इवन जो फेस अनलॉक है, जैसे कि आप लोग देख रहे हो, वो दबाया बटन तुरंत खुल गया, तुरंत खुल गया। तो भाई face unlock and fingerprint scanner super fast है, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला इसके अंदर आपको। अब बात करूं कैमरास की, तो इसके अंदर हमको फोर कैमरे का सेटअप मिलता है। फ्रंट में एक कैमरा है, जो पीछे चार कैमरा है, उसमें से मेन सेंसर जो है वो 48 मेगापिक्सल का सेंसर है। उसके बाद आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर, दो दो मेगापिक्सल के दो फालतू के सेंसर दिए हुए हैं, उनको इग्नोर करो। जो मेन सेंसर है वो डे लाइट में काफी अच्छी क्वालिटी की फोटोज लेता है, और आई I mean mean, जो ह्यूमन पोर्ट्रेट्स वगैरह है वो भी काफ़ी अच्छे से, स्किन टोन वगैरह काफ़ी अच्छे से मेंटेन करता है। तो जो मेन सेंसर है मेरे को वो काफ़ी अच्छा लगा। इवन जो अल्ट्रा वाइड सेंसर है वो डेफिनेटली थोड़ा सा कलर में डिफरेंस दिखाता है और शार्पनेस उतनी अच्छी नहीं रहती, लेकिन जब डे लाइट की बात आती है, एकदम उजाला रहता है तो अच्छे से फोटो ले लेता है, अंधेरा होता है तो भाई वो डेफिनेटली स्ट्रगल करता है। सो ओवरऑल मेरे को कैमरा से शिकायत नहीं है, लेकिन जो पोको एक्स थ्री था या फिर जो पोको एक्स टू था भाई उनके कैमरा इससे बहुत ज़्यादा बेटर थे, ये चीज़ मैं हंड्रेड परसेंट बोलूँगा। इसके कैमरा डेफिनेटली एक डाउनग्रेड है, लेकिन भाई प्रोसेसर में अपग्रेड किया है तो कहीं ना कहीं आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। इसके कैमरास बहुत अच्छे हैं, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ बुरे हैं, और thanks to that Snapdragon processor जो बड़ा वाला है, उसका इतना अच्छा आईएसपी होने की वजह से भाई इसके फोटोज काफ़ी कमाल के आते हैं। जब डे टू डे टास्क की बात करूँ, इवन जो मेन सेंसर है वो काफ़ी अच्छी फोटोज निकाल के देता है। इवन जो फ्रंट फेसिंग कैमरा है बीस मेगा पिक्सल का, वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की सेल्फीज निकाल के देता है, चाहे डे लाइट में हो चाहे लो लाइट में हो। जो शार्पनेस वगैरह है वो काफ़ी अच्छी मेंटेन करता है, ओवर शार्प करने की कोशिश नहीं करता है, वाइट बैलेंस वगैरह भी अच्छे से मेंटेन करता है। तो मेरे को ओवरऑल जो कैमराज है इसके वो काफ़ी अच्छे लगे, लाइक बहुत एकदम सुपर लेवल पे नहीं है लेकिन इट इज़ क्वाइट गुड. अब मैं Realme 8 Pro या फिर Redmi Note 10 Pro को कंपेयर नहीं कर सकता इनसे, वो थोड़े से ज़्यादा बेटर कैमरास के मामले में निकल के आते हैं, लेकिन भाई इसकी ISP की वजह से ये थोड़ा अच्छा परफॉर्म करता है, मतलब मेरे को कोई प्रॉब्लमेटिक नहीं लगा कैमरा। सो गाइज यही थी सारी बातें इस POCO X3 Pro को लेके। सिंपल सा कंक्लूजन ये है कि अगर आप गेमर हो और आपके पास कम पैसे हैं तो भाई ये परफेक्ट गेमिंग फ़ोन है आपके लिए। बीस हज़ार रुपये के अंदर बहुत तगड़ी गेमिंग परफॉर्मेंस देता है। बाकी जो सॉफ्टवेयर है उसके वजह से खाली मार खा जाता है, लेकिन गेमिंग में नहीं है, मतलब नॉर्मल जो डे टू डे टास्क है गेमिंग में सॉफ्टवेयर भी अच्छे से ट्यून किया है कि गेमिंग बहुत अच्छी से होती है, ये चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं लगी। बाकी खाली सॉफ्टवेयर जो है वो थोड़ा अच्छा हो जाए, डे टू डे टास्क में मजा आने लगे ना, तो फिर literally this is one of the best phone. और एमोलेड नहीं है, बस यही दो कॉन है। बाकी आई कैन लाइक सीरियसली मैं एकदम आसानी से इसको रिकमेंड कर सकता हूँ। अगर आप गेम खेलते हो भाई बिंदास ये फोन परचेस कर दो, कोई भी आपको पछतावा नहीं होने वाला। सो यार इतना ही बोलना था मुझे इस वीडियो में। आई होप आपको पसंद आएगी वीडियो। अगर आपको पसंद आई है तो भाई like share subscribe. Thank you so much for watching this video guys, bye.